शिमला, जिसे हिल स्टेशन का गहना कहा जाता है, आजकल भूस खलन और बारिश की मार जेल रहा है। वर्ष 2023 में भारी बारिश ने शहर में भारी तबाही मचाई थी, और इस साल भी बारिश का प्रारंब होते ही वही डरावनी यादे ताजा हो गई है। बीती राज शिमला के स्थानिय बस स्टैंड और रिपन अस्पताल के करीब भूस खलन हुआ, यहाँ नई पार्किंग का निर्मान चल रहा था, लेकिन भारी बारिश के कारण काम बंद कर दिया था। शुरू हुई इस भूस खलन ने मुख्य मार्क को बंद कर दिया और वाहनों की आवाजाही को बाधित कर दिया। अगले कुछ घंटों में स्थिती और बिगर सकती है। अगले को बंद कर दिया। लेकिन मुझे भड़ा ही थेकेदाने क्यों कार रहा शुरू कर दिया। यह साड़े पांच मेरे जब आया तो साड़े पांच मेरे पूरी टीम के साथ यह पूरे ओफिसर्स के साथ नगे। शिमला में प्रशासन और पुलीस लगातार काम कर रहे हैं ताकि स्थिती को नियंत्रण में रखा जा सके। लोगों से अपील की जा रही है कि वे सावधानी बरते और अनावशक यात्रा से बचे। बारिश और भूस खलन से प्रभावित इलाकों में जल भराव की समस्या भी गंभीर है। प्रशासन ने राहत कार्य शुरू कर दिये हैं लेकिन लगातार हो रही बारिश से मुश्किले कम होती नजर नहीं आ रही है। लोकल 18 के लिए शिमला से पंकच सिंगटा की रिपोर्ट